Good morning friends, good morning. एक बार फिर से मैं एक नए शब्द प्रेम के साथ प्रेजेंट हूं, ठीक है। मैंने कहा था सबसे अधिक जो चीज पाई जाती है वो क्रोध, तो उस पर मैंने 12 WORDS आपको दिए थे। ये नेक्स्ट वर्ड है प्रेम, है ना, इस पर भी मैंने आपको 12 WORDS दिए हैं। इन 12 WORDS को आज तैयार करते हैं। पहला वर्ड है लव, दूसरा वर्ड है अफेक्शन, तीसरा वर्ड है अमर, चौथा वर्ड है मैश, पांचवा वर्ड है डियरनेस, छठवां वर्ड है फॉन्डनेस, सातवां वर्ड है एंडियरमेंट, आठवां वर्ड है रोमांस, नवां वर्ड है लाइकिंग, दसवां वर्ड है अटैचमेंट, ग्यारहवां वर्ड है एडहेरेंसेस, बारहवां वर्ड है डिवोशन। ये 12 WORDS हमारे पास हैं, है ना। इसमें जो ये वर्ड है अमर, ये थोड़ा सा नेगेटिव वर्ड है। ये इलिसिट लव अफेयर जो होता है या जो लवर होता है उसके लिए यूज करते हैं। मैश बहुत ही मल्टीपर्पज का वर्ड है आपके लिए। मैश मीन्स प्रेम भी होता है, मैश मीन्स जहां पे प्रेम होता है ना वहां पे रुकावट भी होती है, तो मैश मीन्स रुकावट भी होता है। जो आजकल का प्रेम होता है उसमें मिलावट भी होती है, तो मैश मीन्स मिलावट भी होती है। प्रेम करने वाला बांका सजीला कहलाता है, तो मैश मीन्स बांका भी कहलाता है। यानी इसके अलग-अलग अर्थ भी यूज कर सकते हैं। अगर कोई आपसे कहे कि इन शब्दों का यूज कहां है, तो तमाम प्रकार के कंपटीशंस में, तमाम प्रकार के क्षेत्रों में आप इन WORDS का यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इन शब्दों का यूज करना है तो कैसे करेंगे? जैसे उसके अंदर प्रेम भरा हुआ है तो he is full of love, he is full of affection, he is full of amour, he is full of mash, he is full of dearness, he is full of fondness, he is full of endearment, he is full of romance, he is full of liking, he is full of attachment, he is full of adherences, he is full of devotion. इस तरीके से इन WORDS का यूज कर सकते हैं। जो आप क्लोज टेस्ट वगैरह के पेपर्स देते हैं ना, सेंटेंस फिलर्स वगैरह होते हैं, उनमें ये WORDS बहुत आते हैं। अगर आपको ये सेक्शन मेरा अच्छा लग रहा हो तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें ताकि अन्य लोग भी ये नए-नए WORDS समझ सकें। पिछली वीडियो में मैंने क्रोध के 12 WORDS बताए थे, आज की वीडियो में मैंने लव के 12 WORDS बताए हैं। इन्हें तैयार करें, ये will certainly be different from others. अगली वीडियो में एक नए वर्ड के साथ मैं रहूंगा, तब तक क्रोध के 12 WORDS और प्रेम के 12 12 WORDS, ये 24 WORDS जो अलग-अलग हैं, आप प्रिपेयर करें, अपने दोस्तों के साथ डिस्कशन करें और इन WORDS पर आप महारत हासिल करें। स्पेशली बताएं कि जहां पे अमर होता है वहां पे इलिसिट लव अफेयर होता है, जहां पे लव है ये निस्वार्थ प्रेम होता है। अफेक्शन जो है ये स्नेह के लिए यूज करते हैं। मैच जो होता है ये नॉर्मल जो हम किसी से प्रेम का भाव रखते हैं उसके लिए करते हैं। डियरनेस कोई आपके लिए बहुत प्रिय होता है उसके लिए करते हैं। फॉन्डनेस किसी से आपका बहुत लगाव होता है उसके लिए करते हैं। एंडियरमेंट कोई आपको बहुत अच्छा लगता है उसके लिए करते हैं। रोमांस जहां पे भावनात्मक रिश्ता होता है उसके लिए करते हैं। लाइकिंग जिसे आप पसंद करते हैं उसके लिए करते हैं। अटैचमेंट जिससे आपका जुड़ाव होता है उसके लिए करते हैं। एडहेरेंसेस जिससे आप अपने को अलग ना कर सकें उसके लिए करते हैं। और डिवोशन जिसके प्रति आपने खुद को समर्पित कर दिया हो उसके लिए करते हैं। ध्यान रखिएगा, ये प्रेम नहीं है, प्रेम शब्द है। प्रेम में डूबने की जरूरत नहीं आपको है। ये जो प्रेम है इस वर्ड के 12 MEANINGS में डूबने की जरूरत है ताकि आप आगे बेहतर कर सकें। ठीक है, थैंक यू बच्चों। शेयर जरूर कर दीजिएगा अगर आपको लगे इस सेक्शन आपको पसंद आ रहा है। Thank you.